Hello everyone, welcome back to my channel. Viewers, आज मैं आपके साथ कुछ वर्ड्स की मीनिंग शेयर कर रही हूँ। ये वर्ड्स काफ़ी अहम वर्ड्स हैं। अगर आप English लैंग्वेज सीख रहे हैं, English में बात करना चाहते हैं, बोलना चाहते हैं, तो आप सबसे पहले अपनी vocabulary को इन्हेंस कीजिए। तो मैंने कई वीडियोस इस पे अपलोड की हुई हैं, अगर आपने नहीं देखा है तो आप उसे देख लें। और आज मैं आपके साथ जो भी वर्ड्स शेयर कर रही हूँ वो काफ़ी अहम है, बहुत यूज़ होते हैं। ओके, सो लेट्स स्टार्ट। जैसे कि आपने देखा, सबसे पहले टफ। टफ का मतलब होता है कठिन। ओके, आपने सुना भी होगा, कई लोग ऐसे बोलते हैं कि ये एग्ज़ाम टफ होता है, यानी कि कठिन होता है। तो टफ का मतलब कठिन। कॉस्ट, कॉस्ट का मतलब होता है कीमत, दाम या लागत। जैसे कि अगर आपको कहना है कि इस पेपर की क्या कॉस्ट है, यानी कि क्या इसके दाम हैं, क्या इसकी कीमत है या क्या इसकी लागत है। ओके, नेक्स्ट है स्टिल। स्टिल का मतलब होता है अभी तक, वो अभी तक यही है। ओके, तो स्टिल का मतलब क्या होता है? अभी तक, स्टिल अभी तक। कॉस्ट का मतलब दाम या कीमत या लागत। टफ का मतलब कठिन, टफ है। ओके, नेबर, नेबर किससे कहते हैं? नेबर मतलब होता है पड़ोसी, जिनकी छत आपकी छत से मिली होती है उन्हें ही पड़ोसी कहते हैं। आसपास के लोगों को पड़ोसी नहीं कहते हैं, ये बात ध्यान रखिएगा। तो पड़ोसी कौन होते हैं? जिनकी छतें आपकी छत से मिली होती हैं, तो उन्हें बोलते हैं नेबर। ओके, फ्लेक्सिबल, फ्लेक्सिबल का मतलब होता है लचीला या लचकदार। एक्चुअली का मतलब दरअसल, कहते नहीं कि एक्चुअली ऐसा हुआ था, यानी कि दरअसल ऐसा हुआ था, तो एक्चुअली का मतलब दरअसल। ओके, नेक्स्ट है ब्लेम। ब्लेम का मतलब क्या होता है? देखिए, ब्लेम का मतलब होता है दोष लगाना। कहते नहीं कि उस पर ब्लेम मत डाल, उस पर ब्लेम मत डालो, या तुम तो मुझ पर ब्लेम लगा रहे हो, यानी कि दोष लगा रहे हो। तो ब्लेम का मतलब दोष लगाना, टफ का मतलब कठिन, कॉस्ट का मतलब दाम या कीमत, नेबर का मतलब पड़ोसी, फ्लेक्सिबल का मतलब लचीला, स्टिल का मतलब अभी तक। नेक्स्ट है डिस्ट्रॉय। डिस्ट्रॉय का मतलब होता है नष्ट करना। उसने ये सब डिस्ट्रॉय कर दिया, यानी कि बर्बाद कर दिया या नष्ट कर दिया। ओके, नेक्स्ट है डेस्टिनेशन। हमें अपनी डेस्टिनेशन तक की पहुंचना है, तो डेस्टिनेशन का मतलब होता है मंजिल तक की, अपनी मंजिल, यानी कि डेस्टिनेशन का मतलब मंजिल। ओके, मुझे अपनी मंजिल तक पहुंचना है, ये अगर आपको कहना होगा तो आप कैसे English में बोलेंगे? जिनको भी पता है कमेंट करके ज़रूर बताएं। ओके, नेक्स्ट है बर्डन। बर्डन मत डालो, ऐसे आपने सुना है। बर्डन का मतलब होता है बोझ, बोझ यानी कि किसी पे बोझ मत डालो, बर्डन मत डालो, बर्डन का मतलब बोझ। ओके, डिस्क्रिमिनेट। डिस्क्रिमिनेट का मतलब होता है भेदभाव। डिस्क्रिमिनेट मत करो यानी कि भेदभाव मत करो, तो डिस्क्रिमिनेट मतलब भेदभाव।
नेक्स्ट है रिस्की। रिस्की मतलब होता है यानी कि जोखिम से भरा हुआ। ये काम रिस्की है ऐसे बोलते हैं। तो रिस्की का मतलब क्या होता है? खतरे वाला, यानी कि जोखिम से भरा हुआ, खतरे वाला, रिस्की। ओके, नेक्स्ट है वेल मैनर्ड। वेल मैनर्ड का मतलब होता है तमीज़दार, यानी कि मैनर वाला। वेल मैनर्ड यानी कि तमीज़दार। ओके, नेक्स्ट है, अब मैंने यहाँ पे लिखा है डब्ल्यू ओ आर टी एच। इसे क्या पढ़ेंगे? इसे पढ़ेंगे वर्थ। वर्थ का मतलब होता है लायक। ओके, कहते नहीं ये वर्थ इट था, यानी कि ये इसके ये लायक था, यानी कि इतने रुपए इसके लिए वर्थ इट है, यानी कि ला, इसके लिए लायक है। ओके, नेक्स्ट है, आप सबको पता है ऑनेस्ट का मतलब होता है ईमानदार। अगर आपको कहना है किसी को कि ये बेईमान है तो आप कह दें, आप कह दें डिसऑनेस्ट। ओके, डिसऑनेस्ट। ऑनेस्ट का मतलब ईमानदार, डिसऑनेस्ट का मतलब बेईमान। ठीक है, नेक्स्ट है वायलेंस। वायलेंस मत करो, यानी कि हिंसा मत करो। वायलेंस का मतलब हिंसा। ओके, नेक्स्ट है, अब मैंने लिखा एक्यूरेट। इसे क्या पढ़ेंगे? इसे पढ़ेंगे एक्यूरेट। एक्यूरेट का मतलब होता है एकदम सही, यानी कि जितना चाहिए था एक्यूरेट उतना ही यहाँ पे मिला है। तो एक्यूरेट का मतलब एकदम सही, एकदम सटीक, एक्यूरेट। ओके, अल्टीमेटली, मैंने लिखा अल्टीमेटली, तो अल्टीमेटली का मतलब होता है आखिरकार, अल्टीमेटली आखिरकार। ओके, वायलेंस का मतलब हिंसा, अल्टीमेटली का मतलब आखिरकार, बर्डन का मतलब बोझ, डिस्क्रिमिनेट का मतलब भेदभाव, वेल मैनर वेल मैनर्ड का मतलब तमीज़दार, डिसऑनेस्ट का मतलब बेईमान। नेक्स्ट है, अब मैंने लिखा है यहाँ पे सिंपैथी। सिंपैथी, देखिए सहानुभूति, तो सिंपैथी मतलब होती है सहानुभूति। कई कई बार आपने ये वर्ड सुना होगा, जैसे कि कहते नहीं तुम तो सिंपैथी ले रही हो, ठीक है, यानी कि सहानुभूति ले रही हो। नेक्स्ट है एनदर। एनदर का मतलब होता है कोई दूसरा, एनदर यानी कि कोई दूसरा, एनदर कोई दूसरा। नेक्स्ट है, अब मैंने यहाँ पे लिखा ऑब्सेशन। ऑब्सेशन का मतलब क्या होता है? ऑब्सेशन का मतलब होता है जुनून, ठीक है। Obsession, O B S C double S I O N, इसे पढ़ते हैं ऑब्सेशन यानी कि जुनून। नेक्स्ट है सफोकेशन। सफोकेशन का मतलब होता है घुटन। काफ़ी बार आपने सुना होगा कि यहाँ पे मुझे सफोकेशन हो रहा है, यानी कि घुटन हो रहा है, ठीक है, घुटन, सफोकेशन। नेक्स्ट है डेफिनेटली। डेफिनेटली का मतलब होता है निश्चित रूप से। जैसे कि अगर आपको कहना है किसी से ये काम तुम करोगे डेफिनेटली, यानी कि निश्चित रूप से, डेफिनेटली। ओके, ऑब्सेशन का मतलब जुनून, सिंपैथी का मतलब सहानुभूति, एनदर का मतलब कोई दूसरा, सफोकेशन का मतलब घुटन। नेक्स्ट है एपेटाइट।
एपिटाइट, एपिटाइट का मतलब होता है भूख, एपिटाइट, ओके, भूख। नेक्स्ट है गार्निश। गार्निश का मतलब होता है सजावट। कहते नहीं आपने ये वर्ड सुना होगा काफ़ी बार कुकिंग में कि इस डिश को गार्निश कर दो, यानी कि सजा दो, ठीक है, गार्निश सजावट। नेक्स्ट है गैदर। गैदर का मतलब होता है इकट्ठा करना, ठीक है, गैदर का मतलब इकट्ठा करना, गैदर। कहते नहीं है कि इंफॉर्मेशन गैदर करो, यानी कि इंफॉर्मेशन इकट्ठा करो। इम्पैक्ट, इम्पैक्ट का मतलब होता है असर, ठीक है, असर। कहते नहीं इस चीज़ का कितना इम्पैक्ट पड़ता है, कितना इम्पैक्ट पड़ेगा वो देखना है, यानी कि क्या असर पड़ेगा उसे देखना है। इम्पैक्ट का मतलब असर, ओके। एपिटाइट का मतलब भूख, गैदर का मतलब इकट्ठा करना, गार्निश का मतलब सजाना, सफोकेशन का मतलब घुटन। नेक्स्ट है लॉयल्टी। लॉयल्टी का मतलब होता है ईमानदारी। वो कितना लॉयल है ये तो बाद में पता चलेगा, ऐसे बोलते हैं तो लॉयल से ही लॉयल्टी वर्ड बना है। तो लॉयल्टी का मतलब ईमानदारी, लॉयल्टी ईमानदारी। स्पेक्टिकल्स, स्पेक्टिकल्स का मतलब होता है चश्मा, ठीक है, स्पेक्टिकल्स चश्मा, लॉयल्टी ईमानदारी। नेक्स्ट है pounce, P O U N C E, pounce, okay. Pronunciation पे भी ध्यान रखिएगा, इसे पढ़ते हैं पाउंस यानी कि झपट्टा। पाउंस का मतलब क्या होता है? झपट्टा, ओके। नेक्स्ट है इम्पोस्टर। इम्पोस्टर, इम्पोस्टर का मतलब होता है ढोंगी, इम्पोस्टर ढोंगी, ओके। लॉयल्टी ईमानदारी, स्पेक्टिकल्स चश्मा, पाउंस झपट्टा। नेक्स्ट वर्ड है डिटेक्ट। डिटेक्ट का मतलब होता है पता लगाना, यानी कि डिटेक्ट, मैं इसे डिटेक्ट कर रही हूँ, पता लगा रही हूँ, तो डिटेक्ट का मतलब पता लगाना, ओके। नेक्स्ट है जेन्युइन, इसे पढ़ते हैं जेन्युइन। जेन्युइन का मतलब होता है ईमानदार। जेन्युइन, जेन्युइन का मतलब होता है ईमानदार। कहते नहीं कि ये व्यक्ति जेन्युइन लग रहा है, यानी कि सही लग रहा है, ईमानदार लग रहा है, जो कह रहा है वो सही कह रहा है, ठीक है, तो ईमान, ईमानदार यानी कि जेन्युइन। नेक्स्ट है थ्रेटन। थ्रेटन का मतलब होता है धमकाना, थ्रेटन धमकाना। नेक्स्ट वर्ड है वैल्यूएबल। वैल्यूएबल, वैल्यूएबल का मतलब क्या होता है? यानी कि कीमती। ये चीज़ बहुत वैल्यूएबल है, यानी कि बहुत ही कीमती चीज़ है, ठीक है। तो वैल्यूएबल का मतलब कीमती, जेन्युइन का मतलब ईमानदार, डिटेक्ट का मतलब पता लगाना, स्पेक्टिकल्स का मतलब चश्मा, पाउंड्स का मतलब झपट्टा, लॉयल्टी का मतलब ईमानदारी, इम्पोस्टर का मतलब ढोंगी। नेक्स्ट है प्रपोजल। देखिए प्रपोजल का मतलब होता है प्रस्ताव, प्रपोजल यानी कि प्रस्ताव, ठीक है।
नेक्स्ट वर्ड है इरिटेट। देखिए इरिटेट का मतलब होता है जब कोई किसी से चिढ़ जाता है, कहते नहीं ये बहुत इरिटेट कर रहा है मुझे, यानी कि चिढ़ा रहा है मुझे, तो इरिटेट का मतलब होता है चिढ़ाना। ओके, इरिटेट करना यानी कि किसी को चिढ़ाना या फिर चिढ़ना। ओके, इरिटेट। नेक्स्ट है डोमेस्टिक। डोमेस्टिक का मतलब होता है डोमेस्टिक, ठीक है, D O M E S T I C, domestic यानी कि घरेलू, डोमेस्टिक यानी कि घरेलू। ओके, नेक्स्ट है, अब मैंने लिखा है यहाँ पे कॉम्प्लिकेटेड। कॉम्प्लिकेटेड बहुत ही ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड चीज़ है, यानी कि बहुत ही ज़्यादा उलझा हुआ है। कॉम्प्लिकेटेड, कॉम्प्लिकेटेड मतलब उलझा हुआ, ठीक है। डोमेस्टिक का मतलब घरेलू, इरिटेट का मतलब चिढ़ना, ठीक है। कल्प्रिट, ये तो एकदम कल्प्रिट है, यानी कि अपराधी है, कल्प्रिट है ये, यानी कि अपराधी है। कल्प्रिट कहते हैं जब किसी को कहना हो वो अपराधी है, तो अपराधी की इंग्लिश हो जाएगी कल्प्रिट। ओके, कल्प्रिट। नेक्स्ट है डिटरमिन। डिटरमिन का मतलब होता है तय करना, यानी ठान लेना, तय करना, ठीक है। डिटरमिन ठान लेना या तय करना। नेक्स्ट है डिसीजन, निर्णय। डिसीजन का मतलब निर्णय। ओके, इरिटेट का मतलब चिढ़ना, डोमेस्टिक, डोमेस्टिक का मतलब घरेलू, कॉम्प्लिकेटेड का मतलब उलझा हुआ, कल्प्रिट का मतलब अपराधी, डिटरमिन का मतलब ठान लेना। सो, आज के क्लास में बस इतना ही। वीडियो अच्छी लगे लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। चैनल पर नए हैं, सब्सक्राइब नहीं किया है तो सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लें और उसके बाद बेल आइकन को प्रेस कर लें। Thanks for watching.